हेलो फ्रेंड्स, आज देखिए हमने ये अमरेला सर्कल plazo बनाया है और ये जो हमने तैयार किया है, ये हमने ढाई मीटर कपड़े से बना के तैयार किया है। और आप देख ही सकती हैं इसमें घेरा खूब सारा है और ये नेट का है। ये जो एम्ब्रॉयडरी वाला नेट होता है उसी का हमने बनाया है और कुर्ती का वीडियो पहले से ही है, आप वो देख लीजिए। तो आप देख ही सकती हैं लोग, ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने लिए। चलिए तो इसकी कटिंग और stitching दोनों हमने सिखाई हैं।
यहाँ तक
हम कोशिश करेंगे बहुत अच्छे तरीके से सिखाएँ ताकि आप कोई भी चीज़ मिस ना कर पाओ।
plazo दिखानु।
तो यहाँ से देखिए हमने ढाई मीटर फैब्रिक लिया है। तो हमने इस ढाई मीटर फैब्रिक में से थोड़ा सा कपड़ा अलग कर दिया है। क्योंकि ये प्रॉपर दो मीटर है। ये देखिए आपको दिख रहा होगा ये दो मीटर है, आधा मीटर मैंने अलग निकाल दिया क्योंकि उसमें से मुझे एक तो नीचे ज्वाइंट के लिए चाहिएगा और बेल्ट के लिए चाहिएगा। तो ये दो मीटर है। अब मैं क्या करूँगी, इसका एक कोना उठा के दो फोल्ड में करके एक कोना उठा के इस तरीके से इसको तिकोना मिला दूँगी। ये देखिए, वैसे इसमें टोटल तीन मीटर फैब्रिक लगता है, आराम से इतना लग जाता है क्योंकि इसमें घेरा बहुत ज़्यादा आता है नीचे। अब यहाँ से आपकी जितनी जितनी भी कमर है उसको फोर से डिवाइड कर दी। जैसे हम छत्तीस कमर का बना रहे हैं तो छत्तीस में हमने तीन इंच की लूजिंग दी है। छत्तीस का चौथा हिस्सा आता है हमारा नौ इंच और नौ इंच में हमने दो इंच हमारी लूजिंग है और एक इंच हमने मार्जिन लिया है। तो यहाँ से हम नापेंगे तो हमारा जैसे ये जो सर्कल है वो ऊपर से लेके यहाँ तक बराबर होना चाहिए। अब उसके बाद हम यहाँ से बेल्ट है वो थोड़ी चौड़ी लगाएँगे तो हमने साढ़े तीन इंच ऊपर निकाल के आपकी जितनी भी लंबाई है, जैसे कि मैं इसको सैंतीस का बना के तैयार करूँगी अपने plazo को। आप चालीस का बनाना चाहती हैं तो आप थोड़ा सा कपड़ा और बढ़ाएँ नीचे की साइड। तो ये ध्यान रखें कि जो हमने साढ़े तीन इंच पे ऊपर इंच टेप को निकाल के और फिर से सर्कल लगाना है, देखिए इस तरीके से, ताकि जो ये गोल सर्कल है वो एकदम बराबर आए। इंच टिप को साढ़े तीन तीन इंच तक निकालना है। जो बेल्ट है वो अब की बार हम अपनी तीन इंच की रखेंगे। अब जो भी डॉट है उन सभी को मिला देंगे और देखिए यहाँ से कट कर देंगे पहले, और जो कपड़ा में जॉइंट लगेगा वो भी हम आपको दिखा देंगे। ये दिख रही होगा आपको कि इतने कपड़ा में हमारे में दो पार्ट में जॉइंट आएगा। दो का तो हमारा ठीक है, पूरा आ रहा है जिस जहाँ से कट कर रही हूँ, लेकिन दो में हमारा जॉइंट आएगा। अब यहाँ से इसको कट करके तो एक पार्ट तो इसी में से कोशिश करेंगे निकालने की, दूसरा पार्ट हम अपने जो हमारा हमने बताया आपको बचा रखा है पीस उसमें से कटिंग करेंगे। तो हम इसको अच्छे से सेट करके ऐसे बिछाएंगे एक लेयर में। तो हमने इसको इकलर में रखा है, मतलब एक फोल्ड में। अब जहाँ जहाँ से हमें लग रहा है कि हम थोड़ा सा देखते हैं कि नेट में से दिख रहा है कि कहाँ तक है कपड़ा, तो वहीं तक आप निशान लगा लीजिए। तो यहाँ तक है देखिए, और थोड़ा सा सिलाई मार्जिन ज़रूर ले लें। मैंने थोड़ा सा एक इंच इसमें सिलाई मार्जिन भी ले लिया है क्योंकि उसे हम फोल्ड करेंगे और बस यहाँ तक इसको कट कर देंगे। अब दूसरे पार्ट को हम इसी को रख के कट कर लेंगे। ये देखिए, अब मैं आपको दिखाती हूँ, ये यहाँ पे जॉइंट हो जाएगा। ठीक है, अब आपको समझ में आ गया होगा कि हमें इस तरीके से इसमें जॉइंट लगाना है। अब हम इसमें आसन साढ़े तीन सेम निकालना है और तेरह इंच पे आसन के लिए और दो इंच ऐसे और दो इंच ही ऊपर से इस तरीके से एक बॉक्स बना देंगे।
आसन खुली वाली साइड को लगाना है, ध्यान रखें आप। अब यहाँ से आसन की कटिंग कर देंगे। और जो इसका अस्तर है वो भी मैंने ढाई मीटर ही लिया है। अब यहाँ से जो एक्स्ट्रा पतला वाला नेट है उसको अलग कर देंगे। अब देखिए ये हो गया इसका जॉइंट, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ ये लगेंगे कैसे। यहाँ से इनको हम किस तरीके से लगाएंगे वो हम आपको अभी ये देखिए यहाँ से ऐसे लगेंगे। और हम यहाँ से पिन अप कर देंगे इसको, यानी कि पिन लगा देंगे ताकि जब हम सिलाई करें तो हमें कोई भी प्रॉब्लम ना आए। कई बार क्या होता है कि समझ में नहीं आता कि कौन सा पार्ट कहाँ जुड़ेगा, तो आप पहले ही उसमें खोल के पिन लगा लें। तो देखिए मैंने पिन लगा ली है इस पार्ट में भी और दूसरे पार्ट में भी, ठीक है। ये दो पार्ट में जॉइंट आएगा और दो पार्ट इसके अलग हैं। तो ये हो गया हमारा। तो यहाँ से हम इसको इस तरीके से अच्छे से सेट कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने अच्छे से पिनअप कर लिया है और एक साइड को हो गया ये अच्छे से। अगर लगे छोटा बड़ा तो वो बराबर कर लेंगे हम सिलाई। अब इसको भी ऐसे ही तिकोना बिछा लेंगे जो अस्तर है, ठीक है। इसको भी हमने इस तरीके से, अगर इसे फोल्ड में हम नापे तो चार तह में है कपड़ा, और अपने सेम इसमें भी थोड़ा सा जॉइंट आएगा हमारा जो अस्तर है, क्योंकि इसकी भी हाइट कम है। अगर आपको फुल पने का, यानी कि जो हमारा सिक्सटी इंच का पना होता है, साठ इंच का, अगर आपको इस टाइप का कपड़ा मिलता है तो आपका जॉइंट नहीं आएगा। इसका, इस कपड़े का जो पना है वो चालीस का है, तो इसीलिए हमें इसमें जॉइंट लगाना पड़ रहा है, क्योंकि ये जो हमारा अमरेला में कटता है तो इसके लिए थोड़ा कपड़े का पना ज़्यादा होना चाहिए। अब देखिए ये जो हमारा कट आएगा वो आपको दिखाती हूँ। ये दो कपड़े हैं और इनको इसके ऊपर ऐसे रख के और बस जहाँ तक हमारा लंबाई है वहाँ तक निशान लगा के चौक से और इसको कट कर देंगे। तो अब यहाँ से प्लेन में शायद आपको समझ में आ गया होगा। ये देखिए बस जहाँ से गोलाई आई हुई है वहीं तक करके और कट करके जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको साइड में बचा देंगे हम। ये ध्यान रखें कि सिलाई के लिए ऊपर ज़रूर रखें करीबन एक सवा इंच, क्योंकि जब हम इसको जॉइंट करते हैं तो उसके लिए हमें मार्जिन चाहिए होता है। अगर हम बराबर रख के ही कट कर देंगे तो हमारा ऊंचा नीचा हो जाएगा। तो बस ये चीज़ ध्यान रखें। अब ये बेल्ट है, बेल्ट की जो चौड़ाई है वो छः इंच है और ऐसे करके ये तीन इंच हो जाएगी। तो इस तरीके से हमने इसकी, अब अगर आपको और ज़्यादा हाइट चाहिए तो आप बेल्ट की जो लंबाई है वो बढ़ा सकती हैं। अब इसको सिलाई कर लेते हैं। और देखिए बेल्ट को हमने मतलब ऐसे ही अंदाजे से लिया है, जो एक्स्ट्रा होगी सीधी पट्टी ले ली है बस। अब जो ये हमने पहले जॉइंट लगाए हैं, पिन अप कर रखा है, पहले हम इन्हीं को सिलते हैं। और वैसे भी ये एम्ब्रॉयडरी वाला नेट है तो इसमें कुछ भी दिखाई नहीं देगा, मतलब इतना जांच नहीं पड़ेगा। तो यहाँ से देखिए पहले अस्तर वाला पार्ट सिलते हैं और प्रेस से अच्छे से सेट कर लेंगे अस्तर वाले पार्ट को, ताकि वो अंदर मतलब ऐसा ना लगे कि जैसे इसमें जॉइंट है, ठीक है। अच्छे से पिन निकाल के और जितना मार्जिन लिया है हमने उतना ही दबाना है आपको, उससे ज़्यादा नहीं दबाना है, वरना जो अस्तर वाले पार्ट हैं वो नेट के हिसाब से छोटे बड़े हो जाएंगे। तो धागे को कट कर देंगे। अब ये हो गया हमारा एक पार्ट जॉइंट, ये देखिए।
अभी हम क्या करेंगे कि आप चाहें तो इसके ऊपर एक सिलाई लगा लीजिए, वरना इसे प्रेस से सेट कर लीजिए। तो हम यहाँ पे एक सिलाई लगा लेते हैं, थोड़ी मजबूती भी मिल जाएगी इसको और ये सेट भी हो जाएगा। अब सेम नेट के ऊपर करना है आपको। अभी जैसे हमने अस्तर को ज्वाइंट किया है और जैसे जहाँ जहाँ पे ज्वाइंट है उनको सभी को जोड़ लेना है। तो देखिए ये जुड़ गया। अब इसको सीधा रखना है, ठीक है, और नेट को इसके ऊपर ऐसे करके इसको भी सीधा ही रखना है, उल्टे पार्ट अंदर होने चाहिए। तो इसको हम क्या करेंगे, पिनअप करके और इसे चारों तरफ से सिलाई कर देंगे, सिर्फ नीचे का पार्ट छोड़ के, जो बॉटम वाला पार्ट होता है ना उसको छोड़ के बाकी साइडों से और कमर वाले हिस्से को सिल देंगे। वो हम इसलिए छोड़ेंगे क्योंकि हम उसको फोल्ड करेंगे, तो इसलिए उसको नहीं सिलना है आपको, उसको ओपन ही छोड़ दें। जैसे नेट को हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे, देखिए अंदर को। अगर आप चाहें तो यहाँ पे पीको भी करवा सकते हैं, पीको इंटरलॉक। और इसको हम करीबन आधा आधा इंच के बराबर ही फोल्ड कर रहे हैं और सेम अस्तर को करना है आपको। तो यहाँ से हमने कर दिया इसको। अब सेम अस्तर को डबल फोल्ड करेंगे। नेट को हमने सिर्फ सिंगल फोल्ड किया है, वो हमने इसलिए किया है क्योंकि नेट में ज़्यादा कुछ धागे वगैरह नहीं निकलते हैं। तो दोनों पार्ट तैयार कर लिए हैं। अब इनका आसन जोड़ देते हैं हम, दोनों की राइट साइड मिला के और आसन को जोड़ के और कंप्लीट कर लेते हैं। फिर हम इसमें बेल्ट लगाएंगे। तो एक साइड से इसे ओपन रखेंगे, बस एक साइड की जोड़नी है आपको अपनी बेल्ट, अपना आसन एक साइड से जोड़ना है, एक साइड से खुला रखना है। अब दोनों साइड से इसमें सिलाई लगा दूंगी मैं, ताकि अस्तर और अपनी बेल्ट है जो वो अच्छे से जम जाए, एक कपड़ा इधर उधर को ना खिसके। तो जो भी इसमें झोल वगैरह है वो सब निकालते हुए एक साइड से मैंने कर ली है कंप्लीट। अब दूसरी साइड से सिलाई लगा रही हूँ और फिर हम इसे अपने plazo में लगाएंगे। तो देखिए मैंने plazo को सीधा रखा है और एक साइड से आसन खुला है, ये आपको दिख ही रहा है। अब जो बेल्ट है उसको डबल फोल्ड करके मोड़ लेंगे। तो ये तीन की तैयार होगी, जिसमें आधा इंच एक्स्ट्रा हमने साढ़े तीन ली थी बेल्ट की लंबाई, ठीक है। और चौड़ाई अपनी कमर से एक दो इंच ज़्यादा ले लें। और यहाँ से अब इसको आधा इंच दबाते हुए तीन की प्रॉपर तैयार हो जाएगी बेल्ट। और देखिए जैसे कि ये इसकी चौड़ाई ज़्यादा है, अगर हम इलास्टिक लेते हैं तो या तो हमें पूरी चौड़ी वाली इलास्टिक ख़रीदनी पड़ेगी और या फिर आप इसी में से डेढ़ इंच के बराबर कपड़ा सिल दीजिए। तो मैंने एक साइड से आसन जोड़ लिया, दूसरी साइड से भी इसको जोड़ लिया है। अब हम क्या करेंगे कि इसको यहाँ से नीचे से फिटिंग कर देंगे। ये देखिए अच्छे से फिटिंग करके और इसको सेट कर लेंगे और आसन से लेके आसन तक डबल करके सिलाई को हम कंप्लीट करेंगे।
यहाँ पे भी हमने पिन लगा ली थी क्योंकि अस्तर में और जो अपना मेन फैब्रिक है उसमें झोल का बहुत डर रहता है तो इसीलिए उसमें आप अच्छे से पिन या कच्चा कर लीजिए। अगर आपके पास ये पिन नहीं है तो तो सुई से कच्चा कर लीजिए ताकि कोई भी दिक्कत ना आए। अब यहाँ से हम क्या करेंगे कि हमने इसको डेढ़ इंच के बराबर सिल लिया था। डेढ़ इंच तक हमने एक जैसे तीन इंच की बेल्ट थी तो तीन से हमने डेढ़ इंच ऊपर सिल लिया था ताकि हमारी जो इलास्टिक की चौड़ाई है वो फिक्स आ जाए, क्योंकि इलास्टिक की चौड़ाई तो तीन इंच, डेढ़ इंच है और इस बेल्ट की चौड़ाई तीन इंच है, तो इसीलिए उसको फिक्स करने के लिए हमने एक सिलाई डेढ़ डेढ़ इंच तक लगा दी थी। अब बस नीचे तक इसको सेट कर देंगे तो बन के तैयार हो गया plazo. अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर बताइए। तो देखिए कितना प्यारा लुक आ रहा है। कुर्ती का हमने पहले ही आपके साथ शेयर कर रखा है, आप देख लीजिए। तो इस dress को ज़रूर बनाइए, ये बहुत ही प्रोफेशनल और अच्छी dress लगती है बनने के बाद में। आप इसे सिंपल कपड़े से भी बना सकती हैं और या फिर आप इसे नेट से भी बना सकती हैं।